बिहार में इस साल मौनसोन पूरी तरह से सक्रिये हैं मौनसोन के लगातार सक्रिये होने की वज़गा वाड़िये से कई इलाकों में लगातार बारिश हो रही है वहीं कुछ इलाकों में बाढ़ का पानी उतरने का नाम ही नहीं ले रहा पिते दिन राजधानी पटना सहित कई इलाकों में आकाश में आन्शिक रूप से बादल चाय रहे वहीं उमस्भरी गर्मी से लोगों को अभी भी राहत नहीं मिली है अगर मौसम विभाग की माने तो राजध के अधिकतर जीलों में आज हलकी से मध्यम बारिश होगी जहां आज का अधिकतम तापमान 28-30 ड्रिगी सेल्सियस और न्यूंतम तापमान 26-28 ड्रिगी सेल्सियस दर्ज किया जा सकता है मौसम विभाग पचना के अनुसार मौनसून दक्षिन 36 गट पर निम्न दवाग का शेत्र और संबध चक्रवाती परिसंचरन के साथ आसपास आसथ समुद्र तल से 4.5 किली विचर तक फैला हुआ है उचाए के साथ ही दक्षिन पश्चिम की और जुकाव बना हुआ है पश्चिम मध्य बंगाल की खारी तक फैली हुई है चलिए अब देखते हैं जिलेवार ढंक से आज यानी दो सितंबड के बौसम का हाथ आईमजी पटना दोर मिली जानकारी के अनुसार उत्तर पश्वी बिहार के जिले पुर्वी और पश्वी चमपारन, सिवान, सारन और गुपालगन जिले में आज अधिकतर जगों पर वर्षा होनी की संभावना है वही उत्तर मध्य बिहार के जिले सीता मधी, मधुबनी, मुजफर, पूर, दर्भंगा, वैशाली, शिवहर और समस्तिपूर में भी आज कुछी जगों पर बारिश होनी का अनुमान है उत्तरपूर बिहार के जिले सुपॉल, अडड़िया, किशिंगज, मधिपूरा, सहरसा और पूर्णिया जिले के अधिकांश जगों पर आज बारिश होनी का अनुमान है अन्य जगों पर आंशिक रुप से बादल चाय रहने की उमीद है वही दक्षिन पशिम बिहार के जिले बकसर, भुजपूर, अधास, भववा, औरंगावा, चोहानावाद और अर्वल में आज कुछी जगों पर बारिश होनी की संभावना है दक्षिन पधि बिहार के जिले पटना, गया, नालंदा, शिकपूरा, नवादा, बेगुसराय और लखिसराय जिले के कुछ अस्थानों पर आज हलकी बारिश होनी का अनुमान है वही अन्य जगों पर आंशिक रूप से बादल चाय रहेंगे वही दक्षिन पूर बिहार के जिले कटिहार, भागलपूर, बाका, जमुई, मुगेर और खगरिया में आज कुछ अस्थानों पर बारिश होनी का अनुमान है विशेस रूप से राजधारी पटना और आसपास के इलाखे की बात करें तो अगले 24 घंजे के दोड़ा मौसम में बदलाओ देखने को मिलेगा आसमान में आंशिक रूप से बादल चाहे रहेंगे जोहां अधिक्तम तापमान 30-32C और न्यूंतम तापमान 28-30C दरच किया जा सकता है आज के लिए बस इतना ही बिहार के मौसम के साथ अपडेट रहने के लिए देखते रहें बिहारी निउस धन्यवाद